ये देखिए दोस्तों, पिस्टन में लॉक किस तरह से लगाना है मैं आपको अभी लगाकर दिखाऊंगा। ये देखिए पिस्टन में लॉक किस तरह से लगाना, ये देखिए लॉक है हमारे पास। पिस्टन लॉक को पिस्टन में अंदर की तरफ इस तरह से बैठा ले। इसके बाद आपको प्लास लेकर इस तरह से लगाना है। देखिए मैं कैसे लगा रहा हूँ, इसी तरह से आपको भी लॉक लगाना है। पिस्टन में लॉक लगाना बहुत ही ईजी है। ये देखिए पिस्टन लॉक लग चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए लॉक जो है वो अच्छी तरह से लग गया है। पिस्टन में पिस्टन लॉक हमने लगा दिया है। अब मैं रिंग लगाऊंगा। तो देखिए पिस्टन में रिंग किस तरह से लगाया जाता है, यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, मैं आपको अभी लगा कर दिखाऊंगा किस तरह से लगाना है रिंग पिस्टन में। दोस्तों पिस्टन में रिंग आराम से लगाना है। ये देखिए मैं किस तरह से रिंग को लगा रहा हूँ, इसी तरह से आपको भी रिंग लगाना है पिस्टन में। रिंग लगाते वक्त आप रिंग को ज़्यादा ना टाने, नहीं तो जो रिंग है वो टूट सकता है। आराम से लगाएं आप रिंग को। पिस्टन में रिंग आपको जब भी लगाना है तो नीचे में सबसे पहले लगाना है, सेकेंड रिंग आपको पहले लगाना है, उसके बाद आपको टॉप रिंग लगाना है। ये देखिए दोस्तों रिंग कुछ इस तरह से आपको लगाना है पिस्टन में। यहाँ पर एक पॉइंट दिख रहा है आपको, इसके बीच में ही रिंग रहेगा। पिस्टन रिंग जब सिलेंडर में लगेगा तो कुछ इसी तरह का रहेगा। रिंग को आप हाथों से दाब कर और सिलेंडर में लगाएं। चलिए अब मैं आपको टॉप रिंग लगा कर दिखाता हूँ टॉप रिंग किस तरह से लगाना है आपको। ये देखिए टॉप रिंग आपको इस तरह से लगाना है। यहाँ पर एक पॉइंट है। दोस्तों रिंग को बहुत ही आराम से लगाएं पिस्टन में, नहीं तो आपका जो रिंग है वो टूट जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा रिंग को टानना नहीं है, अगर आप बहुत ज़्यादा टानेंगे तो टूट जाएगा रिंग। ये देखिए टॉप वाला रिंग आप देख सकते हैं मैं किस तरह से लगाया हूँ, ठीक इसी तरह से आपको भी लगाना है। रिंग इसी तरह से पिस्टन में लगा हुआ रहेगा और रिंग को दाब कर आप सिलेंडर के अंदर लगाएं। दोस्तों सिलेंडर रिंग लगाने से पहले आपको यहाँ पर 20W40 का ऑयल लेना है। ऑयल को आप किसी कैप में इस तरह से डाल दीजिए। अब आपको स्क्रू ड्राइवर लेना है। स्क्रू ड्राइवर लेकर, जैसा कि आप सब जानते हैं क्रैंक बॉडी में दो बैरिंग लगा हुआ रहता है, उसी बैरिंग में मैं ऑयल को लगा रहा हूँ। दोनों साइड में एक एक बैरिंग होता है। दोनों बैरिंग में आप 20W40 का ऑयल लगा दें। ऑयल लगाने के बाद आप इस तरह से घुमाकर क्रैंक को फ्री कर लें। क्रैंक जो है वो बिल्कुल फ्री होना चाहिए। अगर क्रैंक जाम रहेगा तो आपका मशीन स्टार्ट नहीं होगा। क्रैंक जाम है और अगर मशीन स्टार्ट हो भी जाता है तो रिंग और पिस्टन टूट जाएगा। तो जब भी आप पिस्टन और सिलेंडर को फिट करें, क्रैंक को आप अच्छी तरह से चेक कर लें। क्रैंक आपका बैंड नहीं होना चाहिए और क्रैंक का बैरिंग भी चेक कर लीजिए। क्रैंक बैरिंग टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। क्रैंक बैंड लग रहा है तो आप उसे चेंज कीजिए, या बैरिंग आपको टूटा हुआ दिख रहा है अंदर में तो आप उसे चेंज कीजिए। नीडल बैरिंग क्रैंक में लगाने से पहले आप अच्छी तरह से ऑयल लगा लें। बैरिंग में ऑयल लगाने के बाद दोनों साइड से लॉक लगाना है। ये देखिए दोनों साइड से लॉक लगता है बैरिंग में। इस तरह से दोनों लॉक को आप इस तरह से बैरिंग में लगा लें। पिस्टन में पिस्टन पिन को हमने लगा दिया है। अब मैं यहाँ पर पिस्टन को फिट करूंगा। तो देखिए किस तरह से पिस्टन आपको लगाना है। पिस्टन पिन जो है वो आपको अच्छी तरह से बैरिंग में लगाना है।
बैरिंग के आर पार ही पिस्टन पिन को आप देखकर अच्छे से लगाएं। पिस्टन में पिन लगाने के बाद पिन को इस तरह से अंदर कर लें। जैसा कि आपने देखा था पिस्टन में लॉक हमने एक साइड से लगा दिया था। एक साइड से जब आप लॉक को लगाएंगे तब आपको एक कपड़ा लेकर और क्रैंक को अच्छे से ढक लेना है। जब आप क्रैंक को अच्छी तरह से ढक ले कपड़ा लेकर, इसके बाद आपको पिस्टन लॉक लगाना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि जब आप पिस्टन में पिस्टन लॉक को लगाते हैं, लॉक जो है वो स्लिप करके गिर जाता है, तो ऐसे में क्रैंक के अंदर लॉक चला जाता है। इसलिए आप जब भी पिस्टन लॉक को फिट करें, कपड़े लेकर और क्रैंक को अच्छी तरह से ढक लें। ध्यान से देखिए मैं किस तरह से लगा रहा हूँ। ये देखिए, ये है सिलेंडर गास्केट। सिलेंडर गास्केट को मैं देखिए किस तरह से लगा रहा हूँ, इसी तरह से आपको भी लगाना है। ध्यान से देखिए आप। सिलेंडर पिस्टन में फिट करने से पहले सिलेंडर में हम मैनिफोल्ड और मैनिफोल्ड गास्केट, मैनिफोल्ड ब्रैकेट और कार्बोरेटर गास्केट, ये सभी को हम लगा लेंगे। चलिए अब मैं आपको लगा कर दिखाता हूँ किस तरह से आपको यहाँ पर लगाना है। ये देखिए मैनिफोल्ड का गास्केट है, ये गास्केट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। ये देखिए मैनिफोल्ड में इस तरह से गास्केट को आपको लगाना है। मैनिफोल्ड फिट करते समय आप ध्यान दीजिए इसका जो गास्केट है वो सही होना चाहिए। अगर डैमेज लग रहा है, कटा हुआ लग रहा है, फटा हुआ लग रहा है गास्केट, तो आप इस गास्केट को चेंज कीजिए, एक नया गास्केट लगाइए। गास्केट लगाने के बाद मैनिफोल्ड को इस तरह से लगा दीजिए। यहाँ पर देखिए आपको दो एलेंकी बोल्ट टाइट करना है। स्मॉल एलेंकी है ये, यह 4 mm का एलेंकी बोल्ट है। 4 mm का एलेंकी लेकर आप दोनों बोल्ट को फुल टाइट कर दीजिए। दोस्तों Kisan Machine चैनल पर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये देखिए दोस्तों, ये है मैनिफोल्ड ब्रैकेट। मैनिफोल्ड ब्रैकेट लगाते वक्त आप ध्यान दें, मैनिफोल्ड ब्रैकेट डैमेज नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ सकता है। दोस्तों मैनिफोल्ड ब्रैकेट लगाने से पहले आप अच्छी तरह से चेक कर ले, यह कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। ये देखिए मैनिफोल्ड ब्रैकेट में दो नट लगा हुआ रहता है। ये नट अगर स्लिप रहेगा, कार्बोरेटर का बोल्ट टाइट नहीं होगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा, इसलिए आप अच्छे से चेक कर लीजिए। ये देखिए अब मैं कार्बोरेटर गास्केट को लगा रहा हूँ। कार्बोरेटर गास्केट लगाते वक्त आप ध्यान दीजिए, कार्बोरेटर गास्केट भी डैमेज नहीं होना चाहिए। कार्बोरेटर गास्केट मैनिफोल्ड में आराम से लगाए, नहीं तो यह कार्बोरेटर गास्केट फट सकता है। ये देखिए ये है फ्लेंज। फ्लेंज को भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, कहीं पर फटा हुआ, कटा हुआ, टूटा हुआ डैमेज दिख रहा है तो आप इसे चेंज कीजिए, एक नया फ्लेंजर लगाइए। अगर फ्लेंजर टूटा हुआ रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा, मशीन स्टार्ट हो जाएगा लेकिन जब भी आप एस्केलेटर को प्रेस करेंगे आपका मशीन बंद हो जाएगा। सिलेंडर में अभी तक मैंने जो भी फिट किया है ये सब बिल्कुल सही होना चाहिए। अगर ये डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। तब आप मेरे को कमेंट करेंगे कि मैंने सिलेंडर असेंबली न्यू लगाया है तब भी मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो ये सब आप चेक करके लगाइए। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं पिस्टन रिंग सिलेंडर में लगाने से पहले यहाँ पर आपको 20W40 का ऑयल लेना है। 20W40 oil लेकर आप पिस्टन और रिंग में अच्छी तरह से लगा दें। पिस्टन रिंग में ऑयल अच्छी तरह से लगाने के बाद सिलेंडर में भी आपको ऑयल लगाना है।
यहाँ पर आप 20W40 oil का ही इस्तेमाल करें। बहुत लोग क्या गलती करते हैं कि टूटी ऑयल देकर यहाँ पर लगा देते हैं। टूटी ऑयल देकर आपको नहीं लगाना है। अगर आप टूटी ऑयल देकर लगाएंगे और मशीन स्टार्ट करेंगे तो ऐसे में आपका रिंग और पिस्टन टूट जाएगा। सिलेंडर में भी हमने ऑयल को अच्छी तरह से लगा दिया है। ये देखिए सिलेंडर लगाते वक्त आप ध्यान दीजिए, एक रिंग यहाँ पर है, ध्यान से देखिए आप। ऊपर से जो फर्स्ट रिंग है उसका कट यहाँ पर है, जैसा कि देख सकते हैं। अब आपको पिस्टन रिंग सिलेंडर में फिट करना है, तो पिस्टन रिंग फिट करने से पहले यहाँ पर आप रिंग को अच्छी तरह से दाब कर रिंग को अंदर कर लें। रिंग जो है वो बिल्कुल अंदर होना चाहिए। हाथों से आप इस तरह से रिंग को दबा दीजिए। ये देखिए रिंग जो है वो अच्छी तरह से बैठा हुआ होना चाहिए पिस्टन में। रिंग अगर पिस्टन में सही से बैठा हुआ नहीं रहेगा तो जब आप सिलेंडर को फिट करेंगे तो सिलेंडर अंदर नहीं जाएगा, इसलिए आप रिंग को अच्छी तरह से पकड़कर अंदर करें। रिंग आपको पकड़कर रखना है और ऊपर से सिलेंडर को हल्का हल्का प्रेस करना है। सिलेंडर आप पिस्टन के अंदर कर रहे हैं और सिलेंडर अंदर नहीं जा रहा है तो ऐसे में आप सिलेंडर को वापस से बाहर निकाल लीजिए। रिंग को अच्छी तरह से दबा कर रखें। जब तक रिंग आपका सिलेंडर के अंदर नहीं चल जाता है तब तक आपको रिंग नहीं छोड़ना है। अगर इसके बाद भी आपका सिलेंडर अंदर नहीं जाता है तो वापस से बाहर निकालिए और अच्छे से ऑयल लगाइए। पिस्टन, रिंग और सिलेंडर में, ये तीनों में आप अच्छे से ऑयल लगाइए। इसके बाद आप लगाइए। सिलेंडर पिस्टन में अंदर के तरफ अच्छे से चला जाए। इसके बाद आपको गास्केट को भी चेक करना है। सिलेंडर गास्केट आप देखकर ध्यान से लगाएं। ये देखिए सिलेंडर गास्केट को आप अच्छी तरह से बैठा लीजिए। यहाँ पर आपको एयर पाइप को पार करना है। एयर पाइप जो है प्लास से आप इस तरह से पकड़ लीजिए। प्लास से पकड़ने के बाद मैनीफोल्ड ब्रैकेट में हॉल है और कार्बोरेटर गास्केट में भी हॉल है, तो आप इस तरह से हॉल के अंदर में पाइप को डाल दें। ये देखिए पाइप में किस तरह से लगा रहा हूँ, इस तरह से आपको भी लगाना है। प्लास लेकर आप आराम से इस पाइप को लगाइए। दोस्तों एयर पाइप लगाते वक्त आप ध्यान दें, एयर पाइप जो है वो कटा हुआ फटा हुआ नहीं होना चाहिए। एयर पाइप को प्लास से डालने के बाद एयर पाइप को आप हल्का हल्का बाहर की तरफ खींच लीजिए। जब एयर पाइप बाहर आ जाए अब आपको सिलेंडर को बैठाना है। सिलेंडर देखिए आराम से बैठाइए। सिलेंडर को बैठाते वक्त आप ध्यान दें सिलेंडर गास्केट आपका बिल्कुल सही होना चाहिए। सिलेंडर गास्केट का हॉल आप अच्छी तरह से मिला लीजिए। उसके बाद आप सिलेंडर को अंदर कीजिए। ये देखिए आराम से आप इस तरह से लगाइए। ध्यान से देखिए आप यहाँ पर सिलेंडर गास्केट कैसे बैठा हुआ है, इसी तरह से आपको भी बैठाना है सिलेंडर गास्केट को। जैसा कि आप जानते हैं मैनीफोल्ड ब्रैकेट में 2 एलेंकी बोल्ट टाइट होता है। चलिए पाइप को और भी खींचकर देख लेते हैं, बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से ये बाहर होना चाहिए। सिलेंडर में सिलेंडर बोल्ट टाइट करने से पहले आप हॉल को अच्छी तरह से मिला लीजिए। सिलेंडर गास्केट और सिलेंडर का हॉल बिल्कुल सही होना चाहिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये हमारे पास 4 एलेंकी बोल्ट है जो कि मैं सिलेंडर में टाइट करूंगा। 4 mm का एलेंकी बोल्ट है ये। 4 mm का एलेंकी लेकर आप चारों बोल्ट को पहले फंसा लीजिए। दोस्तों ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये पार्ट 2 वीडियो है। अगर आप पार्ट 1 वीडियो देखना चाहते हैं, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है पार्ट 1 वीडियो का।
Part 1 video अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप देख लीजिए। पार्ट 1 वीडियो देखना आपको बहुत ज़रूरी है। पार्ट 1 वीडियो में मैंने बताया है आपको आप स्टार्टिंग प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपका मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो क्या क्या ख़राब हो सकता है, पार्ट 1 वीडियो में मैंने बताया है। पार्ट 1 वीडियो देखना आपको बहुत ही ज़रूरी है। पहले आप पार्ट 1 वीडियो देखें, उसके बाद ये पार्ट 2 वीडियो देखें। जैसा कि आपने देखा, मैनीफोल्ड ब्रैकेट के नीचे मैंने एक गास्केट लगाया है। गास्केट लगाने के बाद ही आप मैनीफोल्ड ब्रैकेट को टाइट करें। मैनीफोल्ड ब्रैकेट में 2 एलेंकी बोल्ट लगता है 4 mm का। दोनों बोल्ट को पहले आप फंसा लें, उसके बाद इसे फुल टाइट करें। मैनीफोल्ड ब्रैकेट का 2 एलेंकी बोल्ट जब फुल टाइट हो जाए उसके बाद आपको सिलेंडर बोल्ट को टाइट करना है। सिलेंडर का चारों बोल्ट को आप फुल टाइट कर दें।
रिकॉइल स्टार्टर खींचकर चेक कर लीजिए, अप डाउन होना चाहिए पिस्टन। काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। ये देखिए, ये है राउंड रिंग। राउंड रिंग को आप इस तरह से मैनीफोल्ड में लगा लीजिए। राउंड रिंग को प्रेस करके आप मैनीफोल्ड में इस तरह से बैठा लीजिए। राउंड रिंग को आप मैनीफोल्ड में लगा रहे हैं और नहीं लग रहा है तो आप इस तरह से एलेंकी लेकर राउंड रिंग को प्रेस कीजिए। राउंड रिंग मैनीफोल्ड में लगाना बहुत ही आसान है। ये देखिए, इस तरह से आप राउंड रिंग को मैनीफोल्ड में लगा लीजिए।
ये देखिए, यह है कार्बोरेटर। कार्बोरेटर को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है पेट्रोल से। कार्बोरेटर में बहुत ही ज़्यादा डस्ट लगा हुआ है तो आप इसे पेट्रोल से वॉश करें। कार्बोरेटर एकदम क्लीन होना चाहिए। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए मैं किस तरह से कार्बोरेटर को लगा रहा हूँ। ये देखिए, यहाँ पर आपको एक्सेलेटर रड को फिट करना है। ये देखिए, ये है एक्सेलेटर रड। एक्सेलेटर रड को आप इस तरह से फिट कर लीजिए कार्बोरेटर में। कार्बोरेटर का जो रड है वो अच्छे से लगा लीजिए। अगर ये सही से लगा हुआ रहेगा तभी वर्क करेगा। ऊपर में एक एयर पाइप है। एयर पाइप को आप इस तरह से लेकर ऊपर का जो नोजल है कार्बोरेटर का उसमें लगा दें। ये देखिए, नीचे में एक फ्यूल पाइप है। इस फ्यूल पाइप को आप इस नोजल में इस तरह से लगा दीजिए। इस फ्यूल पाइप में पेट्रोल आता है। कार्बोरेटर को लगाने के बाद इस रबड़ को आप अच्छे से बैठा लीजिए। ये ऊपर में बॉडी में बैठा हुआ होना चाहिए। ये देखिए, एयर फिल्टर एडेप्टर में मैं 2 एलेंकी बोल्ट लगा रहा हूँ। इसी तरह से एलेंकी बोल्ट आपको लगाना है। ये एलेंकी बोल्ट से हम कार्बोरेटर को टाइट करेंगे। 4 mm का एलेंकी बोल्ट है ये। 4 mm का एलेंकी लेकर आप पहले इसे दोनों बोल्ट को हल्का हल्का फंसा लीजिए। देखिए, ये हमारे पास है 4 mm का एलेंकी। 4 mm का एलेंकी लेकर आप दोनों बोल्ट को पहले फंसा लीजिए। दोनों एलेंकी बोल्ट फुल टाइट करने से पहले यहाँ पर आपको ध्यान देना है। ये देखिए, फ्यूल पाइप है यहाँ पर, जैसा कि आप देख सकते हैं फ्यूल पाइप जो है वो एयर फिल्टर एडेप्टर में अंदर की तरफ चला जाता है। तो ऐसे में आप अगर बोल्ट को टाइट करेंगे तो ये पाइप जो है वो कट जाएगा। फ्यूल पाइप को आप बाहर कर ले, उसके बाद एलेंकी बोल्ट को फुल टाइट करें। दोस्तों, किसान मशीन चैनल पर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है, चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये देखिए, ये ऑन ऑफ स्विच है। इस ऑन ऑफ स्विच को इस रिंग में आप इस तरह से डाल दीजिए। अब मैं साइलेंसर फिट करने वाला हूँ। साइलेंसर फिट करने से पहले आपको यहाँ पर 2 बोल्ट लगाना है।
यह है साइलेंसर गास्केट। साइलेंसर गास्केट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। बोल्ट में इस तरह से साइलेंसर गास्केट को आप लगा दीजिए। दोस्तों अगर साइलेंसर गास्केट कटा हुआ रहेगा, फटा हुआ रहेगा, डैमेज रहेगा तो जब भी आप मशीन को स्टार्ट करेंगे मशीन आपका बहुत ही ज़्यादा साउंड करेगा। मशीन स्टार्ट करके चलाते हैं और बहुत ही ज़्यादा साउंड करता है, तो ऐसे में आप साइलेंसर गास्केट को चेक कीजिए, अगर वो डैमेज है तो उसे चेंज कीजिए, एक नया साइलेंसर गास्केट लगाइए। ये देखिए बोल्ट में 8 नंबर का नट पहले फंसाना है हाथों से। 8 नंबर का नट लेकर पहले आप इस तरह से फंसा लीजिए। ये देखिए स्मॉल एलेंकी बोल्ट आपको नीचे में टाइट करना है। 4 mm का एलेंकी लेकर आप दोनों बोल्ट को पहले फंसा दीजिए। दोनों बोल्ट को हाफ गुना टाइट कीजिए, फुल टाइट नहीं करना है। 8 नंबर का टी रेंच, गोटी, हैंडल या साइज रेंच लेकर आप इस नट को पहले फुल टाइट कर दीजिए। उसके बाद आपको एलेंकी बोल्ट को फुल टाइट करना है। वीडियो देखने से आपको कुछ भी नॉलेज मिल रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए ये है स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग को आप अच्छे से क्लीन कर लीजिए। मैंने पेट्रोल से वॉश कर लिया है स्पार्क प्लग को। स्पार्क प्लग में कार्बन नहीं होना चाहिए, अगर कार्बन है तो आप उसे क्लीन कर लीजिए। स्पार्क प्लग को पहले आप हाथों से फुल गुना फंसा लीजिए, उसके बाद इसे फुल टाइट करना है। प्लग रेंच लेकर प्लग को अच्छी तरह से टाइट कर दीजिए। टाइट करने के बाद आपको प्लग कैप को लगाना है। प्लग कैप आप टाइट करके लगाइए। प्लग कैप के अंदर में क्लिप होना चाहिए, देख कर लगाइए आप। प्लग कैप को अच्छी तरह से टाइट कर दीजिए। अगर ये प्लग कैप ढीला रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। प्लग कैप ढीला नहीं होना चाहिए, अच्छी तरह से आप टाइट करके लगाएं प्लग कैप को। सॉरी दोस्तों, प्लग लगाने के बाद ऊपर का जो सिलेंडर कवर है वो नहीं लगता है, इसलिए मैंने स्पार्क प्लग को खोल दिया है। पहले हम चौक लीवर को लगाएंगे। चौक लीवर आप देख सकते हैं मैं किस तरह से लगा रहा हूँ, इसी तरह से आपको भी लगाना है चौक लीवर को। ऑन ऑफ स्विच में रबड़ कैप लगाना है। ये देखिए एक रबड़ कैप स्विच में आप इस तरह से। जैसा कि आप जानते हैं कार्बोरेटर में 3 स्क्रू होता है। ये 3 स्क्रू में आपको इस तरह से ये रबड़ कैप लगा देना है। रबड़ कैप को हाथों से प्रेस करके आप अच्छे से बैठा ले, वो स्क्रू में अच्छे से बैठ जाएगा। अभी जो रबड़ लगाया गया है इसमें आपको इग्निशन कॉइल का वायर को फंसाना है। ये देखिए इस तरह से आप इग्निशन कॉइल का जो वायर है उसे आप फंसा लीजिए। उसके बाद आपको टॉप कवर लगाना है। टॉप कवर को आप अच्छी तरह से लगा दें, कार्बोरेटर गास्केट आपका बाहर रहेगा। टॉप कवर को टाइट करने के लिए हमें 5 एलेंकी बोल्ट चाहिए। 4 mm का एलेंकी बोल्ट है। 4 mm का एलेंकी लेकर आप पांचों बोल्ट को पहले फंसा ले, उसके बाद फुल टाइट करें। दोस्तों आप किस शहर से हमारा वीडियो देख रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगला वीडियो मैं कौन सा मशीन पर बनाऊं, जिस वीडियो पे ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। और क्या मैं आपसे पार्टनरशिप कर सकता हूँ? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। ये वीडियो शेयर कीजिए उन लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास टेक्नीशियन नहीं है। देखिए जरा आसपास ना। Kisan machine YouTube channel subscribe करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फायदा हो सकता है। यहाँ पर आप स्पार्क प्लग को फिट कर रहे हैं तो स्पार्क प्लग को आपको क्लीन कर लेना है। स्पार्क प्लग का जो कार्बन है उसे आप क्लीन कर लीजिए अच्छे से और पेट्रोल से वॉश कर लीजिए स्पार्क प्लग को। जब स्पार्क प्लग अच्छी तरह से क्लीन हो जाए उसके बाद आप स्पार्क प्लग को फिट कीजिए।
स्पार्क प्लग को पहले आप हाथों से इसे फुल गुना चढ़ा ले। जब ये फुल गुना चढ़ जाए उसके बाद आपको प्लग रेंच लेकर इसे फुल टाइट करना है। दोस्तों, लकड़ी काटने वाली चैनसो मशीन हो या ग्रास कटर हो घास काटने वाली, और अदर कोई सा भी आपके पास मशीन है और आप उस मशीन का स्पेयर पार्ट्स लेना चाहते हैं तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर है। आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। मैं आपको सभी स्पेयर पार्ट्स दे सकता हूं आपके घर पे कुरियर द्वारा। डिस्क्रिप्शन में हमारा फ़ोन नंबर है, अभी कॉल करके ऑर्डर करें स्पेयर पार्ट्स। एयर फिल्टर को हमने पेट्रोल से वॉश कर दिया है। अब यहाँ पर आपको एयर फिल्टर का जो कवर है वो इस तरह से लगा देना है। यहाँ पर आपको एक नट मिलेगा, इस नट को आपको अच्छे से टाइट कर देना है। दोस्तों, गाइड बार, चैन और ब्रेक वैन ये सभी लगाने के बाद मैं आपको मशीन स्टार्ट करके दिखाऊंगा। तो आइए जानते हैं किस तरह से गाइड बार, चैन और ब्रेक वैन ये सभी को लगाना है। गाइड बार को हमने लगा दिया है। अब आपको चैन लेना है। चैन का जो धार है वो आगे के साइड में रहेगा, जैसा कि आप जानते हैं। ये देखिए, चैन का जो धार है वो आगे की तरफ रहेगा। इस चैन को पहले हम क्लच ड्रम में अच्छे से फंसा लेंगे, उसके बाद गाइड बार में फंसाएंगे। जब चैन गाइड बार में अच्छे से बैठ जाए इसके बाद आपको क्लच ड्रम को घुमाकर चेक कर लेना है। चैन जो है वो अच्छी तरह से बैठा हुआ होना चाहिए गाइड बार में। ये देखिए, चैन लगाने के बाद आप एक बार चेक कर लीजिए। ये देखिए, अंदर में आप देख रहे हैं क्लच ड्रम, इस क्लच ड्रम में चैन अच्छे से फिट होना चाहिए। गाइड बार और चैन जब अच्छी तरह से फिट हो जाए अब आपको ब्रेक वैन लगाना है। तो देखिए ब्रेक वैन किस तरह से लगाना है। ये देखिए, ब्रेक वैन आप इस तरह से लगा लीजिए। ब्रेक वैन क्लच ड्रम में नहीं जा रहा है तो ऐसे में आपको एडजस्टर स्क्रू को ढीला करना है स्क्रू ड्राइवर लेकर। ये देखिए, स्क्रू ड्राइवर लेकर आप इस तरह से ढीला कर लीजिए। चलिए स्क्रू को और ढीला करते हैं। तो ये देखिए, ब्रेक वैन अच्छे से बैठ चुका है। चैन टाइट करना चाहते हैं तो इसी स्क्रू को आपको टाइट करना है। इस स्क्रू को टाइट करेंगे तो चैन जो है वो टाइट हो जाएगा। दोस्तों, चैन को टाइट करने से पहले आपको यहाँ पर 12 नंबर का बोल्ट अच्छे से फंसा लेना है। 12 नंबर का गोटे या रेंच लेकर आप इस नट को फंसा लीजिए। नट अभी आपको फुल टाइट नहीं करना है, नट को फंसाना है, फुल टाइट अभी नहीं करना है। ये देखिए, चैन को आप देख लीजिए। चैन अगर लग रहा है आपको ढीला है तो अभी आपको स्क्रू को टाइट करना है। ये देखिए, एडजस्टर स्क्रू जो है उसे आपको टाइट करना है। दोस्तों, इस वीडियो से आपको कुछ भी नॉलेज मिल रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह का वीडियो देखने के लिए। 4 से 5 बार स्क्रू को टाइट करने के बाद अभी भी आपको लगता है कि चैन ढीला है, आप इस तरह से चैन को चेक कर लीजिए। अगर आपको अभी भी ढीला लग रहा है चैन तो फिर से एडजस्टर स्क्रू को आप स्मॉल स्क्रू ड्राइवर लेकर इसे टाइट कीजिए। दोस्तों, चैन को टाइट करने के बाद हाथों से घुमाकर चैन को एक बार चेक कर लीजिए। ये देखिए, ब्रेक वैन ओपन होना चाहिए। प्लग रेंच या स्क्रू ड्राइवर लेकर आप चैन को इस तरह से चलाकर देख लीजिए। चैन जो है वो गाइड बार में फ्री घूमना चाहिए, जैसा कि अभी आपने देखा।
चैन गाइड वायर में काफ़ी अच्छा रनिंग कर रहा है। अब नट को टाइट करने के लिए आपको 12 नंबर का रिंग रेंच या गोटी लेना है। 12 नंबर का गोटी या रेंच लेकर आप इस तरह से नट को फुल टाइट कर दीजिए। दोस्तों हमारे YouTube channel best Kisan machine में से एक है। कभी कभी हमारे वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं मशीन और वीडियो के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना ज़रूरी है। चलिए फ्यूल टैंक में फ्यूल डालते हैं और मशीन स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आपको पता होना चाहिए ये 2 स्ट्रोक इंजन है। 2 स्ट्रोक इंजन में पेट्रोल के साथ में टूटी ऑयल डालना बहुत ही ज़रूरी है। हाफ लीटर पेट्रोल में 20 ml टूटी ऑयल डालना है। ये देखिए 20 ml का पाउच है। और अगर आप 1 लीटर पेट्रोल में मिक्स करना चाहते हैं टूटी ऑयल तो 40 ml टूटी ऑयल मिक्स करना है आपको 1 लीटर पेट्रोल में। दोस्तों 2 स्ट्रोक इंजन को आप हमेशा टूटी ऑयल देकर चलाएँ। ओनली पेट्रोल में इस मशीन को आप ना चलाएँ। ओनली पेट्रोल से 2 स्ट्रोक इंजन को चलाएंगे तो आपके मशीन का रिंग, पिस्टन और सिलेंडर ये सभी डैमेज हो जाएगा। मैंने जो अभी पेट्रोल डाला है बोतल वाला, उसमें टूटी ऑयल मिक्स है। चलिए अब मैं मशीन को स्टार्ट करके और लकड़ी काट के दिखाऊंगा आपको। दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा। कॉल पर बात करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमारा फ़ोन नंबर है, आप चाहें तो मुझे कॉल कर सकते हैं।